आतंकी संगठन अब जम्मु शेत्र को निशाना बना रहे हैं। लगातार इस तरह के हमलों से साफ है कि आतंकियों ने इस शेत्र में अपनी जड़े फिर से जमाली है। बोगलिक दरश्टी से समझे तो जादतर हमले पीर पंजाल के दक्षन शेत्र में हो रहे हैं। ये पूरा शेत्र गना पहाडी जंगल है। और कुछ मिटर भी देखना संभव नहीं है। पाकिस्तान से आने वाले आतंकियों का फायदा उठाकर सुरक्षा बलो पर हमला करते ह हैं और फिर जंगल में भाग जाते हैं और इस शेत्र में ठीकानों में छिपे रहते हैं। इन आतंकी हमलों के बीच एक हैरान करने वाली जानकारी सामने आई है। एलपाइन क्वेस्ट लोकेशन एप्लिकेशन आप सोच रहे होंगे कि आतंकी हमले की बात करते हुए मैंने अचानक इस एप्लिकेशन का नाम क्यूं लिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि जाच एजेंसियों की नजर इस एप्लिकेशन पर टिक गई। एजेंसियों के मुताबि ये गने जंगलों के सारे नदी नाले और पहाडी गुफाओं की बिलकुल क्लियर लोकेशन मिल जाती है पाकिस्तान में इन आतंकियों को बकायदा इस एप की ट्रेनिंग भी दी जाती है सेना से जुड़े सुत्रों के अनुसार मौजूदा समय में जम्मू में दो अलग-अल प्लोटिंग की जाती है फूफी आइजेंसियों के मुताबिक भारत में गुस्पेड कर चुके दोनों मौडियूल ने कई छोटे-छोटे ग्रूप बना है जिसके जिम्में एलपाइन क्वेश्ट द्वारा चिन्नित किये गए जम्मू के शेत्रों के इलाके को प्लोट में बाटा गया है आतंक्यों के ग्रूप का मुवमेंट इसी प्लोट के मुताबिक होता है आतंक वादियों को पाकिस्तानी सेना की मदद से ट्रेनिंग दी जा रही है साथ ही उनके परिवारों को भी आर्थिक मदद बेजी जा रही है सुत्रों के हवाले से बताया गया है कि प चांती अमन को नुकसान पहुंचाने की लगातार कोशिश कर रहा है। आतंकी हमलों को लेकर सरकार गंबीर है। ये कहा नहीं जा सकता कि पाकिस्तान पर फिर से कब सर्जिकल स्टाइक होगी। पर रक्षा सचीव के बयान को हलके में नहीं लेना चाहिए। रक्षा सचीव किरिदर अर्माने ने कहा था कि कट हुआ हमले में पांच जवानों की मौत का बदला लिया जाएगा। उन्होंने आगे ये भी कहा था कि भारत इसके पीछे चिपी पूरी ताक्तों को नेस्तनाबूत करेगा।